हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम बात करेंगे ब्यूटेन के संरूपण के बारे में, यानी Conformations of Butane. हमने पिछले लेक्चर में किस किस के बारे में बात करी थी? एथेन के और प्रोपेन के बारे में। एथेन का जो ग्रसित और सांद्रित रूप, जो सांद्रित रूप होते हैं उनकी ऊर्जा के मध्य 2.8 किलो कैलोरी पर मोल का अंतर था, और यही प्रोपेन में हम बात करते हैं तो ये अंतर 3.3 किलो कैलोरी पर मोल था। अब ब्यूटेन की बात करते हैं तो ब्यूटेन थोड़ा अलग होगा, क्योंकि वहाँ पर तो एक कार्बन पर हाइड्रोजन और दूसरे कार्बन पर कार्बन के मध्य रिपल्शन की बात कर रहे थे। यहाँ पर दोनों कार्बन पर एक दो तो हाइड्रोजन होंगे और एक कार्बन होगा, तो कैसे किस तरीके से ऊर्जा में अंतर आएगा उसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए, ब्यूटेन में प्रति हाइड्रोजन परमाणु एक और प्रति कार्बन परमाणु चार बंध मानने पर इसकी संरचना निम्न प्रकार दी जा सकती है। तो देखिए, ये कार्बन और ये कार्बन को हम न्यूमान प्रोजेक्शन फॉर्मूला में आमने सामने रखेंगे तो एक कार्बन पे दो हाइड्रोजन और एक कार्बन, और उसी प्रकार से दूसरे कार्बन पे भी दो हाइड्रोजन और एक कार्बन रहेगा। तो यदि ब्यूटेन के C2 एवं C3 के बीच बंध पर मुक्त गुणन माने तो ब्यूटेन के महत्वपूर्ण संरूपण निम्न प्रकार से दिए जा सकते हैं। तो ये जो वाला <clears throat> संरूपण होगा वो उसको तो हम बोलेंगे पूर्ण विपरीत संरूपण सांत्रित या एंटी स्टेगर्ड कन्फर्मेशन। इसमें क्या होगा, जो पीछे वाले कार्बन का सी एस थ्री ग्रुप है और जो सामने वाले कार्बन का सी एस थ्री ग्रुप है वो एक दूसरे से जस्ट अपोजिट रहेंगे और मध्य में रहेंगे। और, और ये, ये जो आ, ये तो बिल्कुल एंटी स्टेगर्ड कन्फर्मेशन हो गया, और ये हो जाएगा बिल्कुल एक एन एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन। अब इसके बाद अगर हम इसको रोटेट करते हैं तो ये ग्रसित संरूपण हो गया, एन एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन। यह क्या, क्या हो जाएगी, ये स्क्यू फॉर्म हो जाएगी, एक विषम तलीय संरूपण हो जाएगा जिसको हम गोश, गोशे फॉर्म कहते हैं। अब ये देखिए, इसकी तरफ जब हम नीचे की तरफ आते हैं ये पूर्ण ग्रसित संरूपण हो जाएगा। पूर्ण ग्रसित संरूपण वो होगा जिसमें पिछले वाले कार्बन का सी एस थ्री आगे वाले कार्बन के सी एस थ्री के जस्ट सामने होता है। यहाँ पर रिपल्सन सबसे ज़्यादा होगा और यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या हो जाएगी, एनर्जी हो जाएगी, तो ये सबसे कम स्थायी हो जाएगा। इसके बाद फिर वही एन गोचे कन्फर्मेशन हो गया और उसके बाद वापस ग्रसित संरूपण आ गया। तो देखिए, जब पूर्ण रूप से सांत्रित संरूपण था उसको 60 डिग्री घुमाने पर एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन आ रहा है, फिर गोचे कन्फर्मेशन आ रहा है 120 डिग्री घुमाने पर, और फिर 180 डिग्री घुमाने पर क्या आ रहा है, फुली एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन आ रहा है फुली, और उसके बाद फिर 240 डिग्री घुमाने पर एक गोचे कन्फर्मेशन आ रहा है, और 300 डिग्री घुमाने पर वापस एक एन एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन आ रहा है। इस तरीके से हमने देखा। अब देखिए, विपरीत संरूपण एक और विषम तलीय संरूपण तीन एवं चार में टॉर्शनल स्ट्रेन नहीं है, क्योंकि इनमें हाइड्रोजन परमाणु एवं मेथिल समूह सांत्रित है। स्टेगर्ड होने के कारण इनमें क्या नहीं है, टॉर्शनल स्ट्रेन नहीं है। इनमें से विपरीत संरूपण एक अधिकतम स्थायी है। क्यों स्थायी है वो मैंने बताया कि दोनों सी एस थ्री समूह एक दूसरे के जस्ट अपोजिट है। विषम तलीय संरूपणों में मेथिल समूह पास पास होने के कारण उनके मध्य प्रतिकर्षी वांडरवाल्स बल होने से अपेक्षाकृत कम स्थायी होता है। इस विषम तलीय संरूपण की ऊर्जा विपरीत संरूपण से लगभग 0.8 किलो कैलोरी पर मोल होती है। तो मतलब जो पूर्ण रूप से जो सांत्रित संरचना होती है और उसके बाद जो स्टेगर्ड संरचना होती है उनके बीच में क्या सांत्रित संरचना होती है, उनके बीच में जो ऊर्जा अंतर आ रहा है वो कितना आ रहा है, 0.8 किलो कैलोरी पर मोल। हम बात कर रहे हैं एक, तीन और पाँच की। एक, तीन और पाँच कौन कौन सा है देख लीजिए यहाँ पर। पहली संरचना तो ये होगी पूर्ण, उसके बाद जो तीन हो गई वो भी गोचे कन्फर्मेशन हम बोल रहे हैं, सांत्रित संरचना ही है, एक, तीन, पाँच और उसके बाद ये हो गई। तो ये तो सबसे ज़्यादा कम एनर्जी की और ये दोनों संरचनाएं बराबर एनर्जी की होगी और इससे 0.8 किलो कैलोरी पर मोल ज़्यादा होगी, जो जो कि ये दे रखा है। अब और ग्रसित संरूपण सेकंड फोर एम छः की ऊर्जा संरूपण की ऊर्जा संरूपण एक, तीन और पाँच से अधिक होगी, बिल्कुल अधिक होगी और ये अपेक्षाकृत कम स्थायी होंगे। संरूपणों सेकंड फोर एवं छः में से सेकंड एवं सिक्स में मरोड़ी तनाव एच एवं सी एस समूह के ग्रस्त होने के मध्य वांडरवाल्स प्रतिकर्षण बल दोनों होते हैं होते हैं। ग्रसित संरूपण जो चार में मरोड़ी तनाव और और दो सी एस समूह के ग्रस्त होने के मध्य अधिक मात्रा में वांडरवाल्स प्रतिकर्षण बल होता है। अतः सेकंड चार एवं छः में संरूपण चार सबसे कम स्थायी होता है। तो देखिए यहाँ पर सेकंड चार और छः में छः सबसे कम स्थायी हो रहा है। यहाँ देखिए सेकंड चार और छः कौन सा है, ये हो गया सेकंड, ये हो गया चार और ये छः। तो सबसे कम स्थायी कौन सा हो गया, जो सबसे कम स्थायी होगा वो होगा ये फोर्थ वाला, क्योंकि यहाँ में सी एस थ्री बिल जस्ट सामने सी एस थ्री, तो यहाँ रिपल्सन प्रतिकर्षण बल सबसे ज़्यादा होगा, इसलिए यहाँ पर जो चार्ज क्या हो गया सबसे कम स्थायी हो गया। अब एनर्जी डायग्राम से या ऊर्जा उससे हम देखते हैं तो देखिए क्या आता है।
ये तो फुल्ली एंटी हो गया, जो कि सबसे कम एनर्जी वाला है। और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, फुल्ली एंटी, जस्ट यहाँ पे, यहाँ पे फुल्ली एंटी। अब इससे जस्ट ये देखिए 0.8 किलो कैलोरी मोल पे कौन सा फॉर्म आ गया, गोचे, जो कि थर्ड है, और गोचे फॉर्म आ जाएगी। थर्ड और कौन सी थी, फर्स्ट, ये देखिए कौन कौन सी फॉर्म थी, एक तो थी ये वाली फर्स्ट, थर्ड और फाइव, फर्स्ट थर्ड और फाइव आ जाएगी। तो ये तो गया फर्स्ट थर्ड और ये हो गया फाइव। ये होगी फर्स्ट तो फुल्ली फुल स्टिगर्ड या पूर्ण रूप से सांद्रित है, उससे पॉइंट आठ किलो कैलोरी पर मोल पे कौन ज़्यादा होगा, ये गोचे फॉर्म हो जाएगी, ये गोचे फॉर्म हो जाएगी। अब ये देखिए अगर हम जब 60 डिग्री घुमाएंगे तो हमें क्या मिल रही है, जब फुल स्टेगर्ड थी उससे 60 डिग्री घुमाते हैं हमने एक्लिप्स्ड मिल रही है। एक्लिप्स्ड फॉर्म इससे एनर्जी कितनी ज़्यादा है, 3.41 किलो कैलोरी पर मोल, किससे, फुल्ली एंटी से। फिर हम जब एक सौ बीस डिग्री घुमाएंगे तो हमें मिलेगी गोचे फॉर्म, जो कि फुल्ली से कितनी ज़्यादा है, 0.8, मतलब ये गोचे फॉर्म इस एक्लिप्स सेकंड वाली फॉर्म से ज़्यादा स्थायी है। उसके बाद फिर जब हम इसको 180 डिग्री पे घुमाते हैं तो फुल्ली स्टेगर्ड मिलती है, जो कि सबसे ज़्यादा एनर्जी वाली होती है और सबसे कम स्थायी होती है। और जो एंटी फुल्ली एंटी होती है उससे कितनी ज़्यादा एनर्जी है इसकी, 5 किलो कैलोरी पर मोल इसकी एनर्जी ज़्यादा होती है। उसके बाद जब 180 डिग्री के बाद हम जब 240 डिग्री पे घुमाते हैं तो वही गोचे फॉर्म आएंगे, जो कि मोर स्टेबल है फुल्ली एक्लिप्स्ड से और एक्लिप्स्ड से। और उसके बाद जैसे ही हम 300 डिग्री पे घुमाएंगे एक्लिप्स्ड फॉर्म आ जाएगी जो, और लास्ट में फिर जैसे 360 डिग्री घुमा पे वापस फुल्ली एंटी आ जाएगी। इस तरीके से एनर्जी डायग्राम है और इम्पोर्टेंट डायग्राम है, काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस डायग्राम से। अब हम बात करेंगे साइक्लोहेक्सेन के संरूपण, मतलब कंफर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन्स। तो देखिए मोर ने 1918 में बताया कि साइक्लोहेक्सेन के दोनों रूप नौका एवं कुर्सी को, दोनों रूप कौन से होते हैं, एक तो ये होता है नौका रूप और ये होता है कुर्सी रूप, अस्तित्व में है। दोनों के मध्य जो ऊर्जा अंतर है बहुत कम होता है, 5 से 6 किलो कैलोरी पर मोल होने के कारण एक दूसरे में तेजी से परिवर्तित होते रहते हैं। इनको कमरे के ताप पर पृथक करना कठिन होता है। मैंने पहले बता दिया था कि इनमें कन्फर्मेशन में इतनी ऊर्जा का अंतर इतना कम होता है कि कमरे के ताप इनको अलग नहीं किया जा सकता है। साइक्लोहेक्सेन के इन दोनों रूपों को ही क्रमशः साइक्लोहेक्सेन के कुर्सी संरूपण तथा नौका संरूपण कहते हैं। जो साइक्लोहेक्सेन का कुर्सी संरूपण होता है वो सर्वाधिक स्थायी होता है, जो कि पाँच से छः किलो कैलोरी पर मोल उसकी ऊर्जा होती है नौका रूप के रूप, नौका रूप से। इसकी नॉन प्लेनर संरचना या असमतलीय संरचना होती है, जिसमें कार्बन कार्बन और कार्बन बंध कोण 109 डिग्री 28 अंश के होते हैं और इस प्रकार ये संरचना कोणीय विकृति से मुक्त होती है, टोर्सनल स्ट्रेंथ से मुक्त होती है।
कुर्सी संरूपण मरोड़ी विकृति यानी टोर्सनल स्ट्रेन से मुक्त होता है। कुर्सी संरूपण में सभी हाइड्रोजन परमाणु पूर्णतया सांद्रित अवस्था में होते हैं, मतलब स्टैगर्ड फॉर्म में होते हैं। साइक्लोहेक्सेन वलय के विपरीत कोनों के कार्बन परमाणु सी वन तथा सी फोर पर उपस्थित हाइड्रोजन परमाणु के मध्य भी अत्यंत अधिकतम दूरी होती है, जो कि कौन से हैं, सी वन सी फोर हम देखते हैं। यहाँ का ऊपर वाला सी वन और यहाँ का सी फोर, इन दोनों के बीच में जो हाइड्रोजन परमाणु होता है उनके मध्य भी अत्यधिक दूरी होती है। इसकी वजह से जो साइक्लोहेक्सेन का जो चेयर फॉर्म है वो मोर स्टेबल होता है नौका रूप के कंपेयर में। ये देखिए, वलय के कार्बन कार्बन एकल बंध पर मुक्त घूर्णन के फलस्वरूप कुर्सी संरूपण नौका संरूपण में परिवर्तित हो जाता है। जब कुर्सी संरूपण में सांद्रित हाइड्रोजन परमाणु, ये इस तरीके से जो कुर्सी संरूपण की हम क्या देते हैं, आकृति देते हैं, इसको इस तरीके से लिखा जाता है। ये चेयर फॉर्म हो जाएगी। अगर इसको न्यूमान प्रोजेक्शन फॉर्मूला में लिखें तो हम उसको इस तरीके से लिखते हैं चेयर फॉर्म को। और इसी को अगर हम जब बात करते हैं कुर्सी रूप का नौका रूप, नौका संरूपण में जो परिवर्तन होता है वो इस तरीके से होता है इस संरचना के द्वारा। यहाँ पर देखिए जो एरो जा रहा है इधर की तरफ ज़्यादा आ जा रहा है, मतलब ये इसमें रहना ज़्यादा पसंद करेगा, इधर की तरफ बहुत कम रह पाता है क्योंकि इसकी ऊर्जा ज़्यादा होती है। अब नौका संरूपण में भी कुर्सी संरूपण की तरह कोणीय विकृति से तो मुक्त होता है, जो जो बोट फॉर्म होती है वो कोणीय विकृति से तो मुक्त होती है, परंतु ये मरोड़ी विकृति से मुक्त नहीं होती है, मतलब इसमें टोर्सनल स्ट्रेन पाया जाता है। कोणीय एंगल स्ट्रेन तो नहीं है बट टोर्सनल स्ट्रेन है। इसमें जो चार कार्बन परमाणु होते हैं C two, C three, C five और सी सिक्स, अगर हम यहाँ से बात करें one two three four five और ये सिक्स, तो देखिए दो तीन पाँच और छः के हाइड्रोजन एक्लिप्स जो होते हैं कि हाइड्रोजन ग्रसित होने के कारण ये इनकी एनर्जी ज़्यादा होती है। सी वन एवं सी फोर पर जो दो हाइड्रोजन परमाणु होते हैं काफ़ी समीप होते हैं, और हमने देखा था कि जो चेयर फॉर्म थी वहाँ पे तो दूर थे, और यहाँ पर देखिए ये जो वन और फोर के हाइड्रोजन परमाणु है जो बहुत आपस में नज़दीक होते हैं, इनके कारण वांडरवाल्स बलों के द्वारा प्रतिकर्षित होते हैं। ये प्रतिकर्षण नौका संरूपण फ्लैग पोल अंतःक्रिया कहलाती है। जो ये प्रतिकर्षण होता है ऊपर वाला, इसको फ्लैग पोल इंटरेक्शन भी बोलते हैं। इसको कौन सा इंटरेक्शन बोलते हैं हम? फ्लैग पोल इंटरेक्शन भी बोलते हैं।
अब देखो कौन कौन से स्ट्रेन पाए जा रहे हैं इसमें। एक तो मरोड़ विकृति पाई जा रही है और एक फ्लैग पोल इंटरेक्शन पाया जा रहा है। मरोड़ी विकृति एवं फ्लैग पोल अंतःक्रियाएं नौका संरूपण की ऊर्जा को कुर्सी संरूपण की तुलना में बढ़ा देती है। कुर्सी संरूपण नौका संरूपण की तुलना में अधिक रिजिड होता है। नौका संरूपण लचीला होता है और ये थोड़ी सी मात्रा में मरोड़ी विकृति को मुक्त करके नए रूप व्यावर्त नौका संरूपण ट्विस्ट बोट कन्फॉर्मेशन में बदल देता है। इस व्यावर्त नौका संरूपण की ऊर्जा नौका संरूपण से कम होती है। जो अब देखिए तीसरी संरचना हो जाती है जो कि चेयर फॉर्म होती है। चेयर फॉर्म ये, ये सॉरी ये जो बोट फॉर्म होती है इसमें स्ट्रेन पाया जा रहा है कौन कौन सा, एक तो टॉर्सनल स्ट्रेन और एक फ्लैग पोल इंटरेक्शन। इसकी वजह से ये थोड़ा लचीला होगा। लचीला होने के कारण ये सबसे पहले किसमें चेंज होगा, ये सबसे पहले चेंज हो गया व्यावर्त नौका संरूपण में, जो ये हो जाती है ना ट्विस्ट बोट कन्फर्मेशन में, जिसकी एनर्जी चेयर से तो ज़्यादा होगी लेकिन जो बोट फॉर्म मतलब जो नौका रूप है उससे कम होगी। मतलब ये बोट फॉर्म नौका रूप से ज़्यादा स्थायी होता है और चेयर फॉर्म से या कुर्सी रूप से कम स्थायी होता है, क्योंकि कुर्सी फॉर्म से तो इसकी ऊर्जा ज़्यादा होगी लेकिन जो नौका फॉर्म होती है उससे इसकी ऊर्जा कम होगी। इसको हम बोलते हैं ट्विस्ट बोट। ट्विस्ट बोट या या हम इसको बोलेंगे व्यावर्त नौका संरूपण। अब देखिए अगर साइक्लोहेक्सेन के साइक्लोहेक्सेन के कुर्सी नौका व्यावर्त नौका संरूपण में ऊर्जा अंतर कम होता है, अतः कमरे के ताप पर इन्हें पृथक नहीं किया जा सकता, वे तेजी से एक दूसरे में परिवर्तित होते रहते हैं। कमरे के ताप पर कुर्सी संरूपण की जो मात्रा होती है वो 99% होती है। ये देखिए यहाँ पे जो चेयर फॉर्म है वो सबसे नीचे पाई जाती है। सबसे नीचे मतलब यहाँ एनर्जी के बढ़ते क्रम में है तो यहाँ चेयर फॉर्म की एनर्जी सबसे कम होगी। उसके बाद हाफ चेयर आएगी, जो हाफ चेयर होती है उसकी ऊर्जा सबसे ज़्यादा होती है, इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रेन पाया जाता है जो हाफ चेयर होता है। पहले चेयर हाफ चेयर में कन्वर्ट होगी, उसके बाद फिर वो ट्विस्ट बोट में कन्वर्ट होगी। जो ट्विस्ट बोट की ऊर्जा है होती है वो हाफ चेयर से भी हाफ चेयर से कम होती है, बोट फॉर्म से भी कम होती है और चेयर फॉर्म से ज़्यादा होती है। तो उस कंडीशन में ट्विस्ट बोट में कन्वर्ट होगी। अब फिर ट्विस्ट बोट कन्वर्ट होगा बोट फॉर्म में, और बोट फॉर्म की ऊर्जा ट्विस्ट बोट से ज़्यादा होगी बट हाफ चेयर से कम होगी, क्योंकि हाफ चेयर में तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेन पाया जाता है। उसके बाद फिर वापस boat form boat twist boat में कन्वर्ट होगी और फिर ट्विस्ट से वापस हाफ चेयर में और हाफ चेयर से फिर चेयर फॉर्म में। इस तरीके से ये चलता रहता है। सबसे पहले चे, चे, चेयर से half chair, then half chair से ट्विस्ट बोट, फिर ट्विस्ट बोट से बोट, फिर वापस बोट से ट्विस्ट बोट, ट्विस्ट बोट से हाफ चेयर और हाफ चेयर से चेयर। और इसमें अगर एनर्जी का क्रम देखते हैं तो जो चेयर फॉर्म का होता है वो सबसे कम हो जाएगा, उसके बाद चेयर फॉर्म के बाद ट्विस्ट बोट आ जाएगी, ट्विस्ट बोट, उसकी एनर्जी कम होगी, उसके बाद बोट फॉर्म आ जाएगी, उसकी एनर्जी कम होगी, और उसके बाद हाफ चेयर जिसकी एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी। तो एनर्जी सबसे कम किसकी हुई? सबसे कम एनर्जी हो गई सबसे पहले चेयर की, उसके बाद ट्विस्ट बोट की, फिर उसके बाद बोट की और उसके बाद हाफ चेयर की। ये इसका एनर्जी का क्रम रहता है। साइक्लोहेक्सेन के विषुवतीय एक्सियल कार्बन हाइड्रोजन बंध की बात करते हैं। तो चूंकि कुर्सी संरूपण अधिक स्थायी है, कमरे के ताप पर इसकी मात्रा 99% होती है, अतः यहाँ इसी का विस्तार से अध्ययन करेंगे। इस संरूपण में सी एच बंधों के दो समुच्चय होते हैं। एक समुच्चय में छह सी एच बंध वलय के अक्ष में समांतर होते हैं, इन्हें अक्षीय बंध कहते हैं। दूसरे समुच्चय के छह सी एच बंध वलय के अक्ष के 109 डिग्री 28 अंश या वलय के क्षैतिज तल से प्लस माइनस एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस अंश का कोण बनाते हैं, इन्हें विषुवतीय बंध कहते हैं। अब देखिए जो ये डायग्राम है उसके अंदर जो एक्सियल है उसको तो ऐसे अक्षीय को और जो विषुवतीय है उनको ई के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। तो देखिए ये जो ए वाला है वो एक्सियल हो गया यानी अक्षीय हो गया, ये अक्षीय हो गया, ये अक्षीय, ये अक्षीय और ये अक्षीय। तो ये तो हो गया अक्षीय, और जो बाकी सारे बच्चे हैं वो हो जाएंगे इक्वेटोरियल। इस तरीके से हमने देखे कि कौन से एक्सियल होता है और कौन से इक्वेटोरियल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।